हलो फ्रेंड वेल्कम बैक इन इन वा यूटिफ चैनल कैसे हैं आप सब आप समझे होंगे फ्रेंड आज जो मैं अपके लिए प्लोट लेका हूं उसके साइज है 20 feet by 30 feet 20 feet इस प्लान का विर्थ है और 30 feet इस प्लान का लेंद है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्लान और उनके लिए बनाया है तो आपको भी अगर आपको यह प्लान अच्छा लगता है तो लाइक करें और प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करें तो चलिए देखते हैं यह हमारा ग्राउंट हो रहा है और यह हमारा वेस्ट फिसिंग का प्लान है वन साइड ओपन प्लोट ह इससे हम अपने घर के अंदर जाएंगे तो यह हमारा रोड है इससे होते हुए हम अपने घर के अंदर जाएंगे हमारा जो मेंडोर है वो फिर 4-4 पीट का यह चोड़ा गेट है जिससे हम अपने घर के अंदर जाते हैं तो यहां पे एक बिंडो डिजाइन के लिए एक स्पेश डिजाइन के लिए एक स्पेश डिजाइन के लिए दो ज्यक्ति चेंजरें के लिए तो पर की कि तरफ रहती है तो यहां पर हम अपने घर के अंदर घ板 को त्री फिट एच का रिए केली के लिए को पैसल मिलता है तो की रास्ता मिलता है जिसे हम अपने घ्र के अंदर जाएंगे जैब नो है कि अब्स ने तो उपडली में भी के सबस्क्पी के फूर जैबने के निहीं तो इस悹 मैंने यहाँ यहां पर मैंने वन फीट सेवन इंच और इस पेस दिया है आगे मिड लैंडिका तो एक और हमारी जो स्लैब है यह अल्मूस्ट फीट के यहां पर हमको पूरा जगह मिलेगा तो यहां से हम होते हुए हम अपने इस तरफ से आते हुए आपने फर्स प्लॉर में आजाएंगे दोस्तों तो यह हमारे जो स्टेर के से चोड़ाई है वह 3 फीट है और जो इसका ट्रेड है जिसके हम अपने पैर रखेंगे वह 9 इंच का है तो अभी बात करते हैं यहां पर जो इसका राइजर है वह 7 इंच का है तो इससे हम आगे जाते हैं तो यहां से हम हमको एक मैंने Dining hall के अंदर जाते हैं तो यह जो जो लेके लेकिर यहां तक और इपूले जो एक बार यहां पर जो 5-6% 5-6 लोग एक साथ बाइट के यहां पर लंच या डिनो कर सकते हैं तो इसी पी जिस्ट राइट साइट पर यहां पर कॉमन ट्विलेट डिजाइन किया है कॉमन ट्विलेट अंड बाथ रूम है तो इसमें यहां पर वेंटिलेशन डिजाइन किया है जिसका साइज है 2ft x 2ft तो जिससे जो भी इसमें बद्वू होगी जो भी स्मेल होगी वह इस वेंटिलेशन से होते हुए बाहर के तरफ चली जाएगी तो अभी आयते हैं दोस्तों अपने डानिंग अलस ही होते होगे अपने वेड्रूम में जाएगे तो इसमें बड्रूम है इसका साइज है 10ft 6 साथ एंदर में और यूट को दोरी वाल पे जो साइब के है वह वह भिट्रो TOP प्लेजस होतीं इसका साइब आम साफ से एंदर में के रोआ यसे आजाते हैं अपने डानिग रान l आर और डाइनिंग हॉल से हमारे आते हैं अपने किचन में जाने का है तो किचन का साइज है वह 10 feet है 10 feet इसका लंबाई है और जोडाई है 7 feet 7 inch है उसमें जाने के लिए 2 feet 6 inch के यहां पे डिजाइंग के दरवाजा है जिससे हम अपने किचन के इंदर जाएंगे तो यहां पर जो किचन में यहां पर यहां पर जो भी हमारी जो धुआ होगा जो भी स्मोक होगा वो इस विंडो से होते हुआ हमारे साफ से होते हुआ बाहर की तरफ जाएगा तो विंडो का साइज है 3 feet by 4 feet जो कि कफल बड़ा विंडो है तो जिससे हमारी जो नेचुरल मैं यहां पर फॉर स्वीट का एक और दिएंज किया है जो कि बंग और पर प्रम में इसको इसको और बेंग रूंप है जो ऑन धोड़ाई है तु जो चोड़ाई है वह नाइन फीट अकुल्ड ज़े तो अभी बात करते हैं इसके लिए मैंने एक और डिजाइन किए है जो के हमारे बाहर वाली जो हमारी रोड वाली वाल रोड की तरफ है इधर से भी मैंने जाने के लिए डोर डिजाइन किया जिसका साइज है 3 feet by 4 feet sorry 3 feet by 7 feet 7 feet इसका लंबाई है तो इस वाली वाल पर एक विंडो डिजाइन किया जिसका साइज है 3 feet by 4 feet यह इसमें एक विंडो डियान किया जिससे हमारे जो नेचुरल लाइट है में बाहर की तरफ से हमारे इस गेस्टूम में हमारे लिविंग रूम में जाएगा तो अभी बात करते हैं वाल साइजेस की और कॉलॉम पॉजिशन की तो हमारे जो आप रेड पलर में देख रहे हैं कोल्म मतलब हमारे जो पिलर होते हैं जो हमारे खंबे होते हैं यह हमारे पिलर जेंके और यह मैंने जिवल्स हैं और यह मेरे लाल क्लेर क्वION और इस दो कुल लूट्र इंकर साइज ना इन इंच आपर जाएंगी उन नांनाइच की नाइंचु Hm Yeah कि यह को अधर की जो पाइशन वाल है तो मैंने फाइशे की डिजाइन के हुए यह रेड गलर में देख रहे हैं यहां पर हमारी 9 इच्पाइश की बीमाड आईगी और यह लाश्ट वाले वाल पर हमारी 9 इच्पाइश 12 इंच की फिलोंच जो धों अमारे पिलर्स हैं हमारे खंबें हैं में हमारे कॉलम्स हैं विसों पर हमारी इंसे ताइड कर जाएगे आपको यह प्लांड कैसा लगा मुझे कमेंट में बताईएगा लेकिन दूस्ते बात यह बताना था कि हाँ आर्क का जो इल्यवेशन है वह ऐसा ुट दिखता ह ज़ो कि अच्छा वेलियो के लिए थो चलिए दोस्तों में तब तक अपना सियार लखें बाई टेख केर था कि प्यार्ड आइर